अखिलेश जी ये बताइए, आपने बहुत सारे संघर्ष किया बीएड के छात्रों के लिए कि और इस समय बीएड के छात्र बहुत संकट में, बहुत टेंशन में हैं, तो अब उनको कहाँ कहाँ मौके मिल सकते हैं?
सबसे पहले मैं बहुत बहुत धन्यवाद देता हूँ भाई परिहार जी आपको कि आज हमारे पास आकर के आपने दोबारा बीएड से संबंधित जो भर्तियाँ हैं, कहाँ कहाँ इनका भविष्य है, उसकी जानकारी मैं इस चैनल के माध्यम से बीएड के सभी भाई बहनों के लिए दे रहा हूँ।
जी। जी जी
देखिए, सच्चाई तो यह है कि जितने प्रतियोगी नेतृत्व करने वाले हैं, आज तक इन लोगों को ये मालूम नहीं है कि बीएड के लिए कहाँ कहाँ स्थान है। एनसीटी गाइडलाइंस तेईस आठ दो हज़ार दस जो मिनिमम क्वालिफिकेशन आया वन टू फाइव के लिए प्राथमिक स्तर का टेट और सिक्स टू एट के लिए जूनियर स्तर का टेट, जिसे हम सामान्य पेपर कहते हैं। हम आज यहीं से मैं इस पूरे मुद्दे को जो है शुरू कर रहा हूं। अब बात यह है कि कितने वर्ग हैं जूनियर के, टोटल जो है चार वर्ग हैं। पहला है शासकीय सहायता प्राप्त, जहां छह से बारह तक की कक्षाएं संचालित हैं, जिसे हम राजकीय इंटर कॉलेज कहते हैं। ये बालक और बालिका दोनों होते हैं। दूसरा है अशासकीय सहायता प्राप्त माध्यमिक विद्यालय, जहां छह से बारह की कक्षाएं संचालित हैं। तीसरा है प्रबंधकीय जूनियर हाई स्कूल। चौथा है परिषदीय उच्च प्राथमिक विद्यालय। अब इन विद्यालयों में जो छात्र छात्राओं को पढ़ाने के लिए अध्यापकों की नियुक्ति की जाती है, अठहत्तर के पहले तो नियुक्ति होती थी, लेकिन अठहत्तर के बाद राज्यपाल महामहिम द्वारा एक संशोधन कर दिया गया और उस संशोधन में यह कहा गया कि सीटी को समाप्त करते हुए एलटी लाया जा रहा है और एलटी का एक अध्यापक सिक्स टू टेंथ पढ़ाएगा। हमने इस पूरे मुद्दे को लेकर के इक्कीस बारह दो हजार सोलह को नौ हजार तीन सौ बयालीस पद जो है एलटी ग्रेड का आया था।
अच्छा जी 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 हाँ।
और इसमें हम टेट लागू करने के लिए राज्यपाल महामहिम के शासनादेश को लेकर के मैं गया और उसमें पूरी तरह से जो है बहस हुई। बहस होने के दौरान जो है ये जजमेंट हुआ अट्ठाईस दो दो हजार सत्रह को, जिसमें ये साफ लिखा गया है कि the post of trained graduate teacher oblique LT grade teacher are for class nine and tenth and not for class six to eight Standard, his statement is recorded and accept if you therefore counsel for the petitioner does not press this writ petition, the petition is accordingly disposed of. मतलब इस पूरे मुकदमे को माननीय चीफ जस्टिस द्वारा यह कह करके जो है डिस्पोज ऑफ कर दिया गया कि एल टी ऑब्लिक टीजीटी के अध्यापकों की नियुक्ति जो होती है वो नाइन टू टेंथ के लिए होती है, कक्षा छह से आठ के छात्र छात्राओं को पढ़ाने के लिए नहीं होती है।
अच्छा, अच्छा।
शासकीय में नाइन्थ और टेंथ को पढ़ाने के लिए एलटी ग्रेड के टीचरों की नियुक्ति की जाती है और यही एलटी ग्रेड का टीचर जो है छह सात आठ को पढ़ा रहा है, जबकि एनसीटी कहती है अगर आप छह सात आठ को पढ़ाएँगे तो उसके लिए जो है बीए बीएड प्लस उच्च प्राथमिक टेट, अगर नाइन टू टेंथ पढ़ाएँगे तो उसके लिए जो है आप बीए बीएड होना चाहिए। मैं उत्तर प्रदेश की सरकार से यह पूछना चाहता हूं, विभाग के सचिवों से पूछना चाहता हूं कि अगर यह जजमेंट पारित हुआ 28 दो 2017 को, तो आयोग के सदस्य, आयोग के अध्यक्ष यह बताने का काम करें कि 78 के बाद से आपने शासकीय विद्यालयों में जहां 6 से 12 की कक्षाएं संचालित हैं, उन कक्षाओं में अब तक आपने कितनी नियुक्तियां की है 6 7 8 को पढ़ाने के लिए।
टटकी
78 के बाद से मैं गाड़ी चैलेंज के साथ मैं कह रहा हूं कि उत्तर प्रदेश सरकार जो है 6 7 8 के अभ्यर्थियों को पढ़ाने के लिए एक भी नियुक्ति नहीं की गई है और इन्हीं एल टी टीजीटी के अध्यापकों के द्वारा पढ़ाया जा रहा है, जबकि अगर इनके पास अर्हता नहीं है तो ये छह सात आठ को पढ़ाने के लिए अथराइड नहीं है। तो शासकीय अशासकीय विद्यालयों में भी बीएड के लिए एक अच्छा खासा भविष्य है, लेकिन इसके लिए अब की बार अगर नया शिक्षा सेवा चयन आयोग बनता है तो मैं अखिलेश यादव दावे के साथ कह रहा हूं कि इस पूरे जजमेंट को लेकर के मैं बैठूंगा और आयोग के अध्यक्ष को यह बताने का काम करूंगा कि अगर आप नाइन टू टेंथ सहायक अध्यापक के माध्यम से अगर छह सात आठ को पढ़वा रहे हैं तो पूरी तरह से गलत है, आप छह से आठ के अभ्यर्थियों के लिए भी जो है नियुक्ति होनी चाहिए। ये बहुत ही जेन्युइन मुद्दा है और इस मुद्दे के साथ मैं बीएड के उन तमाम अभ्यर्थियों से मैं निवेदन करूंगा कि आप ऐसे व्यक्ति का सहयोग और सपोर्ट करें जहां से एक आशा की किरण जो है दौड़े। इन्हीं शब्दों के साथ
और परिषद
निराश बीएड वाले।
वहीं एक मुद्दा है परिषदीय उच्च प्राथमिक विद्यालयों में। परिषदीय उच्च प्राथमिक विद्यालयों में ये पूरी के पूरा जो है प्रमोशन करने पे तुले हैं। अगर इस प्रमोशन को हम रुकवा करके सरकार से गुहार करें, क्योंकि मामला तो कोर्ट से ही रुकेगा और कोर्ट जाना है तो सभी भाई बहनों का सहयोग करना पड़ेगा। ये हमारी अकेले लड़ाई नहीं है, अखिलेश यादव की अकेले लड़ाई नहीं है, परिहार जी की अकेले लड़ाई नहीं है। इसमें उत्तर प्रदेश के तमाम बीएड भाई बहनों का है जो छह से आठ पेपर दो टेट पास है। अगर ये प्रमोशन रुकता है, इकतालीस हजार जो हमें सूचना मिल रही है, इकतालीस हजार प्रमोशन उत्तर प्रदेश सरकार करने जा रही है। सूची वरिष्ठता जारी हो चुकी है हर जिले की, वो सूची हमारे पास है। अगर ये प्रमोशन रुकता है तो इसमें लगभग इकतालीस हजार में से हमें नियम के मुताबिक जो है बीस हजार पद मिलेंगे। तो बीएड के लिए बीस हजार पद वहां भी है, लेकिन उसको मिलेगा तभी जब हम उसके लिए लड़ेंगे। लड़ने का मतलब यह हुआ कि हमें बेसिक शिक्षा नियमावली का जो उन्नीसवां अमेंडमेंट है, उसी उन्नीसवें अमेंडमेंट को जब तक हम चैलेंज नहीं करेंगे तब तक हमें ये बीस हजार मिलेगा नहीं। सच्चाई तो ये है, सरकार नियुक्ति इसलिए नहीं करना चाह रही है कि अगर एक नियुक्ति सरकार करती है तो उसके लिए उनको साठ हजार वेतन देना पड़ेगा। अगर ये प्रमोशन से सीट भर दे रहे हैं तो ज्यादा से ज्यादा पांच हजार, पांच छह हजार ग्रेड पे बढ़ा करके इसके बाद नई नियुक्ति कर लेंगे प्रमोशन के थ्रू। तो जहां उनको पांच छह हजार देने पे नियुक्ति हो जा रही है तो नई नियुक्ति करने के क्या फायदा, सीधे प्रमोशन से अपनी सीट भर ले रहे हैं।
सही बात है।
बाकी उधर से प्राइमरी वाले जैसे बीटीसी हो गए, इनकी नियुक्ति करेंगे, बीएड वाले अपना ठहरे। सच्चाई तो यह है कि बीएड वाले जितने भी भाई बहन हैं उनको संघर्ष करना पड़ेगा, बीटीसी और शिक्षकों, शिक्षा मित्रों की बात। जब तक आप संघर्ष नहीं करेंगे तब तक आप कोई मुकाम जो है हासिल नहीं होगा। विद्यालय की जो तीसरी कैटेगरी है, हमने आपको दो कैटेगरियां बताया, एक शासकीय सहायता प्राप्त जहां छह से आठ की कक्षाएं संचालित हैं, दूसरी कैटेगरी है आपकी परिषदीय उच्च प्राथमिक जिसमें प्रमोशन का लफड़ा चल रहा है।
परिषदीय
तीसरी जो कैटेगरी है अशासकीय सहायता प्राप्त माध्यमिक विद्यालय, जिसे हम अर्ध सरकारी कहते हैं, जिसे एडेड विद्यालय की संज्ञा में हम देते हैं, वहां भी छह से बारह की कक्षाएं संचालित हैं। और उसमें भी सबसे मजे की बात मैं आपको इस वीडियो के माध्यम से बताते चलूं बीएड भाई बहनों के लिए कि हमने ये एलटी के लिए डाला था, लेकिन माननीय चीफ जस्टिस महोदय ने जो है टीजीटी का भी जो है जिक्र कर दिया, इसी ऑर्डर में है।
इसी ऑर्डर में है।
इसमें लिखा हुआ है कि ये ट्रेंड ग्रेजुएट टीचर,
अच्छा अच्छा। अच्छा अच्छा अच्छा।
TGT trained graduate teacher oblique LT, और उसमें भी उन्होंने कह दिया है कि अशासकीय सहायता प्राप्त माध्यमिक विद्यालयों में भी जहां छह से बारह की कक्षाएं संचालित है, जो जहां टीजीटी के अभ्यर्थियों की नियुक्ति होती है वो केवल नाइन टू टेंथ ही पढ़ाते हैं, ना कि छह आठ।
अच्छा अच्छा अच्छा। अच्छा, तो ये भी गलत है एक तरीके से।
ये पूरी तरह से गलत है।
ये यहाँ पे खुली भर्ती अभी एक जूनियर भर्ती आई थी यही विद्यालयों में।
हाँ, हाँ तो इसमें भी बीएड के लिए अठहत्तर के बाद से जो है कोई नियुक्तियाँ नहीं हो रही है। इसमें भी हमें अगर लड़ेंगे तो मैं समझता हूँ लगभग तीस से चालीस हजार पद हमको यहाँ भी मिलेंगे। और इसके लिए हमारी एक याचिका संख्या जो है चल भी रही है, मैं आपको दिखाते चलूं। ये याचिका संख्या जो है 2018 में हमने इसको डाला था।
अच्छा अच्छा।
हाँ, ये पूरा है
अच्छा अच्छा।
और आज भी ये पेंडिंग है माननीय हाई कोर्ट में।
अच्छा पेंडिंग है। अच्छा अच्छा अच्छा।
हाँ, अशासकीय सहायता प्राप्त माध्यमिक विद्यालय हो गए। अब बचता है प्रबंधक प्रबंधकीय जूनियर, जिसमें अभी पिछले साल आप लोगों ने देखा होगा अट्ठारह हजार समथिंग पदों पे आई थी।
अठारह सौ।
हाँ, उसमें भी लगभग पाँच से छह हजार पद बहुत पहले रिक्त थे जब ये विज्ञापन आया था, लेकिन सरकार जो है रोक करके अट्ठारह हजार पदों पे भर्ती दे दिया।
हाँ। हाँ लेकिन रोका गया।
इसके लिए भी हम सभी को जो है लड़ना पड़ेगा। बीएड वाले हताश और निराश ना हो। देखिए, जब तक लड़ेंगे नहीं तब तक कुछ पाएंगे नहीं, क्योंकि देहात में एक कहावत है कि जब तक बच्चा रोता नहीं तब तक माँ दूध नहीं पिलाती। तो हम सभी को जो है अपनी आवाज़ बुलंद करनी होगी और लड़ करके अपने अधिकार को लेना होगा। इन्हीं शब्दों के साथ हम आप सभी भाई बहनों का तहे दिल से स्वागत, अभिनंदन और वंदन करते हैं। धन्यवाद।